क्या सोच रहे हैं महाराज हम सोच रहे हैं कि इस बार सेना दिवस पर क्यों ना एक प्रतियोगिता का आयोजन किया जाए कैसी प्रतियोगिता महाराज एक ऐसी प्रतियोगिता जिसमें जीतने वाले सैनिक को हम शूर वीर सैनिक का खिताब देंगे और महाराज कितना अच्छा होगा ना अगर आसपास के सभी नगरों के सैनिक इस प्रत्योगिता में हिस्सा ले ये तो बहुत ही अच्छा सुचाव है चुटकी इससे सभी सैनिकों में मेल जोल और मित्रता बढ़ेगी महाराची ज़ाओ! और आसपास के सभी नगरों में एलान कर दो कि ठोलकपुर के सेना दिवस पर एक महा मुकाबले का आयोजन किया जाएगा जिसमें सभी नगरों के सैनिक हिस्सा ले सकते हैं और जीतने वाले को हम शूर वीर सैनिक का खिताब देगा राजू हारने के लिए तैयार रहना तुम्हें तो मैं दो मिनट में हरा दूं तो आज ही दोर लगाते हैं और देखते हैं कौन जीता है अच्छा आइडिया है क्या कहते हो दोस्तों हाँ दोर हो जाए आज नहीं आज तो मैं ठग गया हूँ क्यों कालिया तर गया है मैं कभी नहीं डरता ठीक है लेकिन हम तो प्रैक्टिस करने जरूर जाएंगे हाँ जाओ हारने के प्रैक्टिस करो लेकिन मुझे तो आराम करना है वो रही ढोलकपूर की टीम जाओ राजू मुझे यकीन है तुम ही जीतोगे अच्छा दोस्तों मैं अपनी जगह पर जाता हूं ठीक समय पर आये राजू इस प्रतियोगीता में हिस्सा लेकर तुमने बहुत हिम्मत का काम किया है आज की प्रतियोगीता के नियम बहुत ही सरल है सभी सैनिकों को जंगल के रास्ते से पड़ाव पार करके वापिस अंतिम रेखा तक पहुंचना होगा जो जीतेगा उसे महराज सम्मानित करेंगे करें लोग सावधान हो जाओ आगे खत्रा है बहुत बढ़िया राजो शुक्रिया सेनापती खत्रा? चुट्टी? रो देखो राजो ने हमें खत्रे का संकेत भेजा है सब लोग भैल जाओ हर चीज़ पर नज़र रखो रुक जाओ इसे तो हम ही सम्हाल लेंगे तुम इंद्र वर्मा को सम्हालो भीव ये लो भीव आज तुमने ढोलकपुर को फिर से एक बड़ी मुसीबत से बचा लिया मैंने नहीं महराज ये सब तो राजो ने किया है उसी ने रेस खत्म करके हमें खत्रे का संकेत दिया और आपकी रक्षा की राजो तुम ढोलकपुर के ही नहीं बल्कि इस प्रतियोगिता के सबसे शूर वीर सैनिकुर अरे मास्टर जी अभी तक नहीं आये पर उन्हीं तो कभी दीर नहीं हो ची अगर आज मास्टर जी नहीं आये तो हम सब खेलने जा सकते हैं या तो तुम हमेशा खेलने के बारे में सोचते हो या खाने के इसलिए तुम्हारी बुद्धी का तो जवाब ही नहीं सब बच्चे अपनी अपनी किताब निकालो और तुम दोनों बाहर जाकर लडाई करो पर आप कौन है मेरा नाम है कमल गुल जी और क्योंकि आपके मास्टर जी एक हाफते की छुट्टी पर गए हैं इसलिए जब तक वो वापस नहीं आ जाते उनकी जगे मैं आपको पढ़ाऊंगा जब मैं क्लास में कुछ बता रहा हूँ तो कोई भी बात नहीं करेगा क्लास में कोई लडाई नहीं करेगा जो भी अमवक नहीं करेगा उसे सजा मिले कि मेरे सामने कोई बहाना नहीं चलेगा कोई सवाल बहुत अच्छे तो आज का बात शुरू करते हैं अरे बाप री ये मास्टर जी तो बहुत सकते हैं छोटी से छोटी गलती की भी कोई ना कोई सजा है उनके पास और हर चीज के लिए नियम पर मेरी मा कहते हैं कि ये सारी नियम हमारी भलाई के लिए ही बनाई जाते हैं बताओ, मुर्गा बनने से किसका भला होता है हाँ, खास कर जब हाथी को मुर्गा बनाया जाए तो उससे भलाई नहीं, नाइंसाफी कहते हैं हाँ हाँ ऐसी ना इंसाफ ही नहीं चलेगी और इतना सारा रूवक कौन करेगा और नहीं किया तो फिर सजा अरे पर एक हफ़ते की ही तो बात है तब तक हमें ये सूचना चाहिए कि हम अपने नए मास्टर जी से क्या-क्या सीख सकते हैं कालिया यहाँ कालिया मुझे तुम्हारी माफी नहीं तुम्हारी मेहनत चाहिए असल में तुम मुझ से नहीं बढ़ाई से डरते हो ड़क कर महनत करोगे तो तुम्हें किसी भी चीज से भागने की या डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी समझे चुट्की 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 चिर्की, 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 चिर्की La la la, la la la, la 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 la, la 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 아서 comportывать ख्याति चिक्की चिक्की जालालाला झाल